दोस्तों ये इंडिया में आपको जितने भी लैपटॉप्स देखने को मिलते हैं ना, उनमें से सबसे ज्यादा पावरफुल Gaming Laptop हो जाता है। बिल्कुल one of the most powerful gaming laptop है और इसका नाम है Lenovo Legion 5 Pro। और ऑब्वियसली Legion 5 Pro एक ऐसी सीरीज है जो बिल्कुल ही फ्लैगशिप सीरीज होती है Lenovo की और सबसे हाई एंड स्पेक्स आपको देखने को मिलती है, बेस्ट पॉसिबल Gaming एक्सपीरियंस है। तो किस टाइप का Laptop है ये, मतलब मैं एक शॉर्ट वर्ड में समझा सकता हूँ, ये उस टाइप का Laptop है जिसका यूज करके आप गेम भी खेल सकते हैं और स्ट्रीमिंग भी कर सकते हैं एक ही Laptop के अंदर। यहाँ पे Laptop के बारे में बात हो रही है, वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहना, सब कुछ बताने वाले इसकी स्पेक्स क्या है, किस तरह की परफॉर्मेंस है, Thermals कैसे हैं, सब कुछ प्रोज कॉन सब कुछ आपको देखने को मिलेगा। वीडियो को एंड तक देखते रहना, मजा आने वाला है। पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। सबसे पहले तो इसकी स्पेसिफिकेशन बताने वाला हूँ। यहाँ पे आपको AMD Ryzen 7 5800H देखने को मिल रहा है। ऑब्वियसली 8 कोर 16 थ्रेड वाला चिपसेट आपको देखने को मिलता है। काफी पावरफुल प्रोसेसर है डेफिनेटली। यहाँ पे जो मेरे पास मॉडल है इसमें आपको एनवीडिया का RTX 3070 है। इसके साथ ही एक और सस्ता मॉडल इसमें आपको RTX 3060 देखने को मिलता है। यहाँ पे 16 GB RAM का भी ऑप्शन है, 32GB ऑब्वियसली आप इसे एक्सपेंड कर सकते हैं। यहाँ पे आपको 1TB SSD देखने को मिल रही है और इसी के साथ ही विंडोज 10 होम में 80 वॉट आवर की बैटरी देखने को मिल रही है और 16 इंच का WQXGA यानी कि क्वाड HD plus resolution में Display देखने को मिल रहा है। और Display भी one of the highlighting feature है इसका, क्योंकि 165 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट और भी काफी कमाल की चीजें देखने को मिल रही है। वीडियो को आगे शुरू करते हो, पता लगाते हैं एग्जैक्टली इसकी परफॉर्मेंस कैसी है। ऑब्वियसली AMD का चिपसेट काफी अच्छा है 5800H और RTX का ग्राफिक कार्ड अच्छा है। तो ओवरऑल बात करें तो परफॉर्मेंस में जनरल लेवल पे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसलिए मैंने यहाँ बेंचमार्क टेस्ट लगाया और बेंचमार्क में सब में कंसिस्टेंटली काफी हाई परफॉर्मेंस थी। जैसे कि मैंने यहाँ पे गीक बेंच को रन किया, सिने बेंच को भी रन किया, पीसी मार्क 10 चलाया, यहाँ पे आपको थ्री डी मार्क भी चलाया और फाइनल फैंटेसी 15 का बेंचमार्क भी चलाया। सब में आपको कंसिस्टेंटली हाई परफॉर्मेंस देखने को मिली जो आपको किसी भी हाई एंड डेस्कटॉप वगैरह में देखने को मिलती है। और डेस्कटॉप के कंपेरेबल जो नंबर होते हैं ना वो यहाँ पे आपको देखने को मिले, यानी कि प्रोसेसर और ग्राफिक कार्ड में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन बात यह कि Gaming Laptop है यार, Gaming का क्या, Gaming के बारे में तो बात करें तो चलिए Gaming के बारे में बात करता हूँ। यहाँ पे सबसे पहले जो हम सबका फेवरेट गेम है GTA 5 वो चलाया। अब GTA 5 ऐसे नहीं नॉर्मली चला, यहाँ पे मैं सेटिंग के अंदर गया और ग्राफिक्स और एडवांस ग्राफिक में इंडिविजुअली हर एक सेटिंग को मैंने मैक्सड आउट अल्ट्रा पे कर सेट कर दिया और यहाँ पे कंसिस्टेंट जो FPS मिल रहा था ना वो 100 FPS के ऊपर था। इसके साथ ही बात करें ऑब्वियसली RTX graphic card है तो रे ट्रेसिंग वाले गेम्स कैसे ना खेले। यहाँ पे मैंने डूम एटर्नल खेला और डूम एटर्नल में सेम चीज करी, ग्राफिक सेटिंग में जाके हर एक चीज को मैक्स आउट कर दी, यानी कि अल्ट्रा नाइटमेयर सेटिंग पे चलाया, रे ट्रेसिंग भी ऑन था, DLSS को क्वालिटी मोड पे रखा 120 FPS के ऊपर का फ्रेम रेट मिल रहा था। काफी कमाल की बात हो जाती है। मतलब एक बात बताऊं आप लोग को, 165 हर्ट्ज का तो रिफ्रेश रेट Laptop के Display के अंदर देखने को मिल ही रहा है और उस Display का अच्छे तरीके से यहाँ पे फायदा भी उठाया जा रहा था। इवन बात करें तो यहाँ पे दूसरे गेम्स भी खेले, जैसे की बात करें विचर 3 के अंदर मैंने सारी चीजें मैक्स आउट कर दी, 100 FPS के ऊपर था। ऐसे ही बात करें तो शैडो ऑफ टूम रेडर जैसा गेम चलाया, हाई सेटिंग्स रखी, 90 FPS का फ्रेम रेट देखने को मिलता था, वो काफी ज्यादा एक डिमांडिंग गेम है। ऐसे एक और डिमांडिंग गेम चेक किया यहाँ पे, वो था कंट्रोल, जिसके अंदर रे ट्रेसिंग इनेबल करती परफॉर्मेंस में डिप आ जाता है बड़े बड़े भारी भारी Laptop में। यहाँ पे 60 टू 70 FPS देखने को मिल रहा था जब मैंने मीडियम सेटिंग कर रखी थी रे ट्रेसिंग की। ये काफी अच्छी चीज है और रे ट्रेसिंग का बहुत अच्छा इंप्लीमेंटेशन कंट्रोल में किया गया, जहां पे रिफ्लेक्शंस बहुत अच्छे तरीके से आपको देखने को मिलते हैं। काफी हैवी गेम हो जाता है लेकिन कंसिस्टेंट FPS था उसमें भी। ऐसे ही रेसिंग गेम ट्राई किया डर्ट 5 75, 80, 90, वो भी अल्ट्रा सेटिंग में, हाई सेटिंग में 120, 144 तक आप इसे आराम से ले जा सकते हो। और सिर्फ इतनी बात नहीं है, कंपेटिटिव गेम्स के बारे में बात करें PUBG PC, Valorant, Fortnite, Apex Legend की, यहां पे क्या हो रहा है पता है, आप हाई सेटिंग में 165 FPS अचीव कर सकते हो, जो डेफिनेटली Gaming के अंदर आपकी जो परफॉर्मेंस है वो काफी अच्छे तरीके से हेल्प कर सकता है और हेडशॉट लेने में आप लोगों की मदद कर सकता है। लेकिन सिर्फ इतनी बात नहीं है, यहाँ पे Gaming की परफॉर्मेंस इंप्रूव करने के लिए Lenovo Legion AI दे रखा है। अब इसका एक बेनिफिट ये रहता है कि जो टोटल वॉटेज रहता है, जैसे कि टोटल जो टीडीपी है पूरे Laptop का, वो है 140 वॉट, और यहाँ पे जो एआई रहती है वो डिसाइड करती है गेम के हिसाब से। जैसे कि GTA 5 रन हो रहा है तो ग्राफिक डिमांडिंग गेम है, तो वहां पे ग्राफिक्स को ज्यादा पावर प्रोवाइड करनी तो ज्यादा प्रोवाइड करेगा वहां पे पावर, और सीपीयू को थोड़ी कम करेगा, जिससे ओवरऑल जो फ्रेम रेट है वो गेम का ज्यादा अच्छा रहे, हीटिंग कम निकले और बेस्ट पॉसिबल परफॉर्मेंस निकले। सेम चीज शैडो ऑफ टूम रेडर के साथ भी थी, जो कि ग्राफिकली काफी ज्यादा डिमांडिंग गेम है और उसके अंदर आपको 90 FPS देखने को मिल रहा है बेंचमार्क में, और मतलब वो तो बेंचमार्किंग रिजल्ट है, नॉर्मली 100 120 FPS high setting में आसान तरीके से निकाल सकते हो। वो काफी सही गेम और ग्राफिक्स बहुत ही ज्यादा शानदार वहां देखने को मिलते हैं। वो गेम भी यहाँ पे ऐसे ही पबजी हो गया, फोर्टनाइट हो गया, इनके अंदर आपको मैक्सिमम से मैक्सिमम आउटपुट देखने को मिलेगा। जिस तरीके से यहाँ पे जो लीजन एआई इन्होंने इंप्लीमेंट करी है ना, जो कि डिसाइड करती है किसको कितना पावर देना है, तो वो एक काफी अच्छी चीज लगी यहाँ पे। लेकिन खैर बात करें, हमने इतनी सारी गेम्स वगैरह तो खेली, लेकिन थर्मल थ्रॉटलिंग हीटिंग्स वगैरह कैसी हुई, तो सबसे पहले तो ऑब्वियसली यहाँ पे डुअल फैन का आर्किटेक्चर देखने को मिलता है, चार वेंट्स यहाँ पे आपको देखने को मिलता है, चारों तरफ से हवा खींचता है, पीछे से हवा फेंकता है। और तो और देखा है तो यहाँ पे एक स्पेशल टर्बो मोड है, यानी कि फंक्शन और क्यू बटन दबा के आप क्या कर सकते हैं कि इसको पावर अप ज्यादा कर सकते हैं और फैन अपनी मैक्स स्पीड में भागेंगे, जिससे रहेगा कि आपको थर्मल थ्रॉटलिंग कम देखने को मिले। यहाँ पे मैंने 3 से 4 घंटे डूम एटर्नल खेले, जिसमें रे ट्रेसिंग भी ऑन थी, 120 FPS का कंसिस्टेंट फ्रेम रेट था। हालांकि थोड़ा बहुत कीबोर्ड वगैरह गर्म हुआ था, लेकिन कोई ऐसी मेजर हीटिंग नहीं थी और कोई थर्मल थ्रॉटलिंग देखने को नहीं मिली, जैसे कि 120 FPS का 60-70 FPS रह गया, ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं आई थी जब मैं लंबे समय तक गेम खेल रहा था। इवन ये तो तब हो रहा था जब मैंने एसी भी ऑन नहीं किया था, ये तब की बात है। यानी कि जो कूलिंग मैकेनिज्म दे रखा है उसको ऑब्वियसली ना मैंने कोल्ड फ्रंट 3.0 है, लेकिन डेफिनेटली जो ओवरऑल जो Thermals है वो काफी अच्छे अच्छे तरीके से Laptop को ठंडा करता है और थर्मल थ्रॉटलिंग ना AMD के प्रोसेसर ना एनवीडिया के जीपीयू में हो रही है। इसके साथ ही यहाँ पे एनवीडिया के जीपीयू का बेनिफिट ये कि यहाँ पे आपको जो एडिटिंग की परफॉर्मेंस होती है अडोबी के सॉफ्टवेयर आफ्टर इफेक्ट जैसा हैवी सॉफ्टवेयर हो गया या एडोबी प्रीमियर प्रो के अंदर आपको 4K में एडिटिंग करनी है, आप हैवी लेवल की भी 4K editing यहाँ पे पॉसिबल है। 32 जीबी रैम वाला मॉडल आता है इस Laptop का, उस Laptop का यूज करके आप प्रॉपर तरीके से अच्छे तरीके से एडिटिंग वगैरह कर सकते हैं, हाई लेवल की 4K editing, और उसको रेंडर टाइम भी यहाँ काफी अच्छा कम देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे देखा तो परफॉर्मेंस काफी अच्छी है। इसके साथ ही बात करें तो ऑब्वियसली 16 जीबी रैम का ऑप्शन है और दो स्लॉट मिलते हैं, दोनों स्लॉट यूजर अपग्रेडेबल है। मैक्सिमम 32 जीबी की रैम को यहाँ पे सपोर्ट करता है और 3200 मेगाहर्ट्ज की क्लॉक स्पीड भी आप पे आपको देखने को मिलती है। इसके साथ ही 1 टीबी की SSD है, लेकिन एम डॉट टू के दो स्लॉट दे रखे हैं, तो यहाँ पे आप दो PCI बेस्ड SSD को इंप्लीमेंट कर सकते हो और अप टू 2 टीबी तक इसको एक्सपेंड किया जा सकता है। इसके साथ ही बात किया तो Laptop का एक और काफी कमाल का फीचर है, वो है इसका Display. मतलब one of the best display आप इसे कह सकते हैं Gaming लैपटॉप्स के लिए, क्योंकि सबसे पहले तो यहाँ पे 16 इंच का Display है, जो कि ऐसा लगता है कि 15.6 इंच के फॉर्म फैक्टर में इन्होंने 16 इंच को क्रिएट कर दिया है। यहाँ पे 16:10 का जो एस्पेक्ट रेशियो है वो है, यानी कि जरूरत से थोड़ा सा ज्यादा लंबा है। इसका एक बेनिफिट रहता है कि आप स्क्रीन पे कोई वेब पेज देख रहे हैं, कोई भी चीज ब्राउज कर रहे हैं, आपको ज्यादा चीजें यहाँ देखने को मिलेंगी। स्क्रीन का जो रिजोल्यूशन है वो है 2560 बाय 1600 पिक्सल्स। यस, इसके साथ ही बात की जाए तो यहाँ पे आपको 165 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है और सिर्फ इतनी बात नहीं, यहाँ पे AMD का फ्री सिंक है, एनवीडिया का जी सिंक देखने को मिलता है, HDR10 का सपोर्ट है, यहाँ पे पीक ब्राइटनेस है 500 निट्स की, डॉल्बी विजन HDR का सपोर्ट है, 100% sRGB है। और सबसे बड़ी चीज, जो लोग कलर ग्रेडिंग का काम करते हैं, ये Laptop का Display फैक्ट्री कैलिब्रेटेड देखने को मिलता है। कलर कैलिब्रेशन इसका आउट ऑफ द बॉक्स है, मतलब किसी को कलर्स का काम करना है, किसी को HDR में Gaming भी करनी है, वो भी पॉसिबल है। मतलब डूम एटर्नल मैंने खुद HDR में खेला था और काफी सारे दूसरे गेम्स भी वो भी HDR के अंदर खेले हैं, वो चीज़ यहाँ पे पॉसिबल है। डॉल्बी विजन के यहाँ पे वीडियोस प्ले करें वो काफी अच्छे तरीके से प्ले होते हैं। तो डेफिनेटली बात किया तो Display की क्वालिटी आपको काफी अच्छी देखने को मिलती है। Gaming, regular use, colour grading, हर एक काम के लिए यहाँ पे सूटेबल है Display और रिजोल्यूशन भी काफी सही है। और एक एंटी ग्लेयर फिनिश लगे, मैट फिनिश, जिसके साथ ही जो अगर पीछे से कोई लाइट पड़ रही है वो रिफ्लेक्ट नहीं होती, तो एक ग्लॉसी Display आपको देखने को नहीं मिल रहा है। तो बात किया तो Display काफी अच्छा है, लेकिन वही बात करें स्पीकर की तो स्पीकर यहाँ पे दो स्पीकर दे रखे दो दो वाट की बॉटम फायरिंग। मैं कहूंगा कि यहाँ पे लाउड है, लेकिन इतने ज्यादा लाउड नहीं जितने मैंने एक्सपेक्ट करते। अगर इस सामने की तरफ फ्रंट फायरिंग होता, थोड़ा और ज्यादा बेस होता तो ये काफी अच्छी चीज होती। और इसी के साथ ही बात करें तो 720p का वेबकैम ही देखने को मिल रहा है। बस बात यह है कि यहाँ पे एक डेडिकेटेड शटर बटन देखने को मिलता है जिसे आप दबा के वेबकैम को डिसेबल कर सकते हो, तो प्राइवेसी के लिए वो काफी अच्छा फीचर है। इसके साथ ही बात ये तो ओवरऑल जो Laptop की बिल्ड है उसके अंदर काफी ज्यादा प्लास्टिक वगैरह का यूज किया गया, लेकिन बिल्ड क्वालिटी काफी अच्छी है और जो थिकनेस है Laptop की वो काफी ज्यादा कम है।
वेंट्स काफी अच्छे तरीके से दे रखे हैं और ओवरऑल जो वेट है Laptop का वो है 2.45 केजी, ढाई किलो से कम रखने की कोशिश करिए। काफी सारी चीजें पैक करी और वेट को भी कंट्रोल किया, तो ये एक काफी अच्छा काम है यहाँ पे। क्योंकि बात की जाए तो जनरली Gaming Laptop में क्या रहता है कि आपको थिकनेस काफी ज्यादा देखने को मिल जाती है, वेट इंक्रीज हो जाता है, लेकिन वेट वगैरह भी ये मेंटेन है। इसके साथ ही बॉडी का बैलेंस भी सही है। ढाई किलो वेट देखा है तो मैं कहूंगा Laptop के हिसाब से सही है। और सिंगल फिंगर से अगर आप इसे ओपन करते हो तो ओपन हो जाता है, लेकिन पूरा 180 डिग्री तक ये फ्लैट नहीं जाता, ऑलमोस्ट 150 डिग्री तक आप समझ सकते हैं जो लिड है वो ओपन होती है। लिड और हिंजेस की क्वालिटी काफी अच्छी है और लाने ले जाने में भी जो Laptop का जो फॉर्म फैक्टर वो भी रेगुलर 15.6 इंच Laptop जैसा है, तो उसे लाने ले जाने में भी कैरी करने में कोई दिक्कत नहीं आने वाली। इसके साथ ही बात करें Laptop के अंदर जो पोर्ट्स है वो है आपको चार USB 3.2 के टाइप ए वाले पोर्ट्स देखने को मिलते हैं, दो USB टाइप सी वाले पोर्ट्स देखने को मिलते हैं, एक ईथरनेट पोर्ट देखने को मिलता है RJ45 का, हेडफोन और माइक्रोफोन का कॉम्बो देखने को मिलता है और HDMI 2.1 का आउटपुट है और चार्जिंग पोर्ट देखने को मिलता है। डेफिनेटली HDMI 2.1 को अच्छे तरीके से सपोर्ट करता है। और चार्जिंग के बारे में बात करें तो 80 वाट आवर की बैटरी है जो कि आपको आउटपुट दे सकती है लगभग सात से आठ घंटे का अगर आप इस पर Gaming नहीं करते। और Gaming अगर आप करते हैं तो एक इंपॉर्टेंट चीज है कि एनवीडिया का जीपीयू तब काम नहीं करता, तब AMD अपने इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स के साथ काम करता है, तब आप तीन से चार घंटे कर सकते हैं, लेकिन तब आपको मैक्सिमम परफॉर्मेंस नहीं मिलेगी। अगर Laptop के साथ अगर आपको मैक्सिमम परफॉर्मेंस चाहिए तो आपको यहाँ पे चार्जर को कनेक्ट करना पड़ेगा। और चार्जर के साथ एक बात है कि वो काफी भारी है और वो है पूरे 300 वॉट का। इवन Laptop में आपको यहाँ पे जो स्पीड मिलती है चार्जिंग की वो काफी ज्यादा है, ऑलमोस्ट 30 मिनट के अंदर 50% तक बैटरी को चार्ज कर सकता है। और इसी के साथ ही बात करें Laptop के कीबोर्ड की, ऑब्वियसली फुल फ्लैश कीबोर्ड है, नंबर कीपैड के साथ बैकलाइट है, कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली, काफी अच्छे तरीके से चलता है। ट्रैक पैड भी काफी अच्छा है, यहाँ पे आपको मल्टीपल जैसे जो विंडोज के होते हैं वो है। इसके साथ ही यहाँ पे जो वाईफाई 6 अडेप्टर है वो देखने को मिलता है, तो वाईफाई 6 को यहाँ पे सपोर्ट करता है ये, ब्लूटूथ 5.1 का भी सपोर्ट है। तो ओवरऑल बात की जाए तो ये होती है Laptop की। और सबसे बड़े प्रोज के बारे में बात करें तो डेफिनेटली इसका Display, इसकी परफॉर्मेंस काफी बड़े इसके प्रोज है। और जो परफॉर्मेंस का जो पैकेज यहाँ पे देखने को मिल रहा है काफी अच्छा है, मतलब यहाँ पे डेस्कटॉप लेवल की परफॉर्मेंस यहाँ पे आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। मतलब सच बात यह है कि आज के समय में ग्राफिक कार्ड्स की शॉर्टेज चल रही है, अवेलेबल नहीं है और मिल रहे हैं तो बहुत महंगी कीमत में मिल रहे हैं। और यहाँ पे एक ऐसा Laptop आया था जो डेस्कटॉप का रिप्लेसमेंट है, तो ये काफी अच्छी चीज है। वही बात करें इसके कॉन्स वगैरह की, तो कॉन्स के साथ मैं ये बोलना चाहूंगा कि सबसे बड़ी चीज तो यहाँ पे कोई एडिशनल सिक्योरिटी नहीं है, कोई फेस अनलॉक, कोई फिंगरप्रिंट स्कैनर आपको देखने को नहीं मिल रहा है, ये एक इंपॉर्टेंट चीज है। इसके साथ ही बात की जाए तो यहाँ पे कोई भी एक्सटर्नल जीपीयू का सपोर्ट नहीं है। जनरली मैंने देखा है कि इंटेल के प्रोसेसर में आपको थंडरबोल्ट पोर्ट का सपोर्ट मिल जाता है, यहाँ पे थंडरबोल्ट पोर्ट नहीं है। अगर ये चीज यहाँ पे मिल जाती है, एक्सटर्नल जीपीयू और मिल जाता तो इसको पूरा एक और कंप्लीट पैकेज बना देता। लेकिन फिलहाल के तौर पे बात करें ओवरऑल वर्डिक्ट की, तो पर्टिकुलर जिस प्राइस पॉइंट पे अवेलेबल है उस प्राइस पॉइंट पे किसी भी एक अच्छे डेस्कटॉप को यहाँ पे टक्कर दे सकता है। और अभी के समय जब पीसी कंपोनेंट्स आपको अच्छे तरीके से नहीं मिल रहे तो एक काफी एक अच्छा ऑल्टरनेटिव हो जाता है। जैसा कि मतलब आपको एक Laptop मिल रहा है जिसे आप आसानी से कैरी कर सकते हैं अपने साथ, और 2.45 केजीज का आपको वेट देखने को मिलता है, मतलब ढाई किलो से कम में, तो ये काफी एक अच्छी चीज है। इसके साथ ही बात करें कीमत की तो one lakh thirty nine thousand nine ninety कीमत है।
ये कीमत आपको देखने को मिल रही है RTX 3060 वाले और सिक्सटीन जी बी रैम वाले मॉडल की, और one lakh fifty nine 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 zero कीमत देखने को मिल रही है R T X thirty seventy thirty two G B RAM वाले मॉडल की। बाकी रैम और ग्राफिक्स का डिफरेंस है, बाकी सारी चीज़ें यहाँ पे आपको सेम देखने को मिल रही है, सेम Display देखने को मिल रहा है, तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। और आप ये समझ सकते हैं कि अगर आप एक डेस्कटॉप पीसी बिल्ड कर रहे हैं उसमें अगर ऐसी स्पेसिफिकेशन चाहिए तो बहुत खर्चा करना पड़ जाएगा। फिलहाल के अभी के समय में जब ग्राफिक कार्ड की कीमतें आसमान छू रही हैं और ऊपर से आपको ऐसा Display मिलना भी मुश्किल है जहाँ पे जी सिंक फ्री सिंक दोनों का सपोर्ट है, 165Hz है। इसके साथ ही यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है H D R ten, Dolby Vision और फैक्ट्री कैलिब्रेटेड। इस टाइप के मॉनिटर्स भी बहुत ही लिमिटेड क्वांटिटीज में अवेलेबल है और हैं तो काफ़ी महंगे हैं। तो देखा जाए तो ओवरऑल जो पैकेज है वो काफ़ी एक्साइटिंग है और किसी को अगर सिर्फ Gaming करनी है और अपने साथ Laptop को लेके चलना है, कैरी करने वाली फंक्शनलिटी भी चाहिए, क्योंकि ऑब्वियसली Laptop का वेट ढाई किलो से कम है और इसको पोर्टेबल बनाने की भी अच्छे से कोशिश की गई है, तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। तो देखा जाए तो Gaming करनी है, स्ट्रीमिंग करनी है उसके लिए और साथ ही साथ कैरी करना है उसके लिए, और एक अच्छा डेस्कटॉप का रिप्लेसमेंट हो सकता है, तो ये चीज़ आपको देखने को मिल रही है lenovo के legion 5 Pro में। तो बात की तो ओवरऑल ये कहानी होती है। ऑब्वियसली काफ़ी महंगा Laptop है, लेकिन जो फ्लैगशिप Gaming का जो एक्सपीरियंस होता है वो यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है। आप लोग का इस बारे में क्या ओपिनियन है, कोई क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट सेक्शन खुला, आपको पूछना है पूछ सकते हैं। थैंक यू आपका वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन में। Good bye.